हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूं मकर संक्रांति स्पेशल हेल्दी बर्फ़ी की रेसिपी। ये बर्फ़ी सिर्फ तीन चीज़ों से बनके तैयार होता है और खाने में बेहद टेस्टी लगता है। मुंह में जाते ही ये बर्फ़ी घुल जाता है और बनाने में भी बहुत आसान है। तो आप लोग भी इस बर्फ़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पे हम गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और उसको अच्छे से गर्म कर लिए हैं और गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और उसमें हम डालेंगे एक कटोरी सफ़ेद तिल। ये वेट में 100 ग्राम सफ़ेद तिल है। अब हम इसको लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसको भून लेना है। तो ये देखिए तिल को हम भून लिए हैं, थोड़ा सा कलर बस चेंज हुआ है, ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है। अगर आप ज़्यादा भुनेंगे तो तिल जो है कड़वा हो जाएगा और टेस्टी बर्फ़ी नहीं बन पाएगा, इसलिए बस थोड़ा ही सा भुने। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसको ठंडा होने देते हैं। और अब हम इसमें भुनेंगे मूंगफली। तो एक कटोरी मूंगफली ले लिए हैं, तो जितना हम तिल लिए थे उतना ही मूंगफली भी लिए हैं और इसको भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा इसको भून लेंगे। तो इसको भी लगातार चलाते हुए भून लेते हैं। तो मूंगफली भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है, अच्छे से भून चुका है, तो इसको भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको ठंडा करके इसका हम छिलका हटा लेंगे और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तिल और मूंगफली अच्छे से ठंडा हो चुका है और मूंगफली में से हम छिलका भी हटा दिए हैं। तो चलिए अब हम इसको ग्राइंड करेंगे, यानी कि इसको हम दरदरा पीसेंगे। तो एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, उसमें हम सभी तिल को डाल देंगे और एक बार में लगातार चलाते हुए आपको नहीं पीसना है, इसको बंद, मिक्सी को खोलना है, फिर बंद करना है, फिर खोलना है, बंद करना है। ऐसे में ये एकदम दरदरा आपको पीसना है, पाउडर नहीं बनाना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, तिल को हम पीस लिए हैं एकदम दरदरा सा। अगर आप लगातार मिक्सी चलाते हुए इसको पीसेंगे तो तिल में से तेल छोड़ देगा, तो इसलिए आपको दरदरा पीसना है और एक बार चलाना है, फिर बंद करना है, फिर चलाना है और फिर बंद करना है, बिल्कुल वैसे ही आपको पीसना है। तो इसको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और अब हम इसी तरीके से मूंगफली को भी पीस लेंगे। तो अब हम इसी मिक्सिंग जार में मूंगफली को डाल देंगे और इसको भी हम दरदरा सा पीस लेते हैं। तो ये देखिए मूंगफली को भी हम दरदरा सा पीस लिए, तो इसको भी अब हम प्लेट में निकाल देते हैं और चलिए अब हम बर्फ़ी बना लेते हैं। तो इसको भी हम प्लेट में निकाल लिए हैं। तो अब हम फिर से गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, उसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसमें हम डाल देंगे चार से पाँच चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप इसको घी में भी बना सकते हैं, पर हम इसमें रिफाइंड ऑयल से बना रहे हैं। तो रिफाइंड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे, चारों तरफ फैला के इसको अच्छे से पहले गर्म कर लेंगे और तब गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। उसके बाद इसमें हम गुड़ डालेंगे। तो आज हम ये बर्फ़ी गुड़ से बना रहे हैं क्योंकि गुड़ हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और ठंड के मौसम में गुड़ खाना चाहिए, तो इसलिए इसमें हम गुड़ डालें। तो गुड़ हम दो कटोरी डाल रहे हैं, यानी कि 200 ग्राम हम इसमें गुड़ लिए हैं। तो जितना आप मूंगफली और तिल ले रहे हैं उतना ही आपको गुड़ भी लेना है।
तो यहाँ पे हम 100 ग्राम तिल लिए थे, 100 ग्राम मूंगफली लिए थे और ये 200 ग्राम गुड़ लिए हैं। तो आप कोई भी कटोरी सेट कर ले, उससे एक कटोरी मूंगफली ले, एक कटोरी तिल ले और दो कटोरी उसी कटोरी से गुड़ लेंगे तो आपका ये बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगा। तो अब हम लो फ्लेम पे ही इसको पिघलाएंगे क्योंकि गुड़ जो है तुरंत मेल्ट हो जाता है, इसलिए आपको क्रश करके गुड़ लेना है, यानी कि तोड़ के, और इसको पिघलाना है इस तरीके से। ये देखिए, और आप देख सकते हैं गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुका है। आप देखें ना, एक मिनट में ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो लेकिन आपको इसको लो फ्लेम पे ही लगातार चलाते हुए पकाना है। और दोस्तों गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाना है, अगर गुड़ को आप ज़्यादा पका देंगे तो बर्फ़ी जो है सॉफ्ट नहीं बन पाएगा, वो बर्फ़ी हार्ड हो जाएगा और टेस्टी भी नहीं लगेगा खाने में, इसलिए गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये देखिए दोस्तों, गुड़ में जो है झाग आना शुरू हो चुका है। तो झाग आने के बाद इसको हम 30 सेकेंड के लिए पकाए हैं और अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अगर झाग आने लगे उसके बाद आपको 30 सेकेंड तक पकाना है और उसके गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है गुड़ को। और अब हम इसमें तिल और मूंगफली डाल देंगे और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके ही तिल और मूंगफली डालें और अब हम इसको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स गुड़ में। तो ये देखिए दोस्तों, तिल, गुड़ और मूंगफली को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। तो अब हम इसको सेट होने के लिए डालेंगे। तो बर्फ़ी को सेट करने के लिए एक थाली में हम अच्छे से घी लगा दिए हैं चारों तरफ से, ताकि ये मिक्सचर जो है वो चिपके नहीं। और अब हम इसमें ये मिक्सचर डाल देंगे और अब हम इसको सेट कर लेंगे। तो इस बर्फ़ी वाले मिक्सचर को सेट करने के लिए यहाँ पे हम एक कटोरी ले ली है, उसके नीचे हम घी लगा दिए हैं और अब हम इसको इस तरीके से दबाते हुए अच्छे से पूरे थाली में सेट कर देंगे इस बर्फ़ी के मिक्सचर को। तो इस तरीके से आप करेंगे तो आराम से सेट हो जाएगा। और अगर आपका ये बर्फ़ी का मिक्सचर थोड़ा सा भी भखर रहा है तो उसमें आप दूध के छींटे मार के और इसको आराम से सेट कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। और ये देखिए दोस्तों, ये बर्फ़ी का जो मिक्सचर है वो अच्छे से सेट हो चुका है। तो चलिए इसको हम एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं, तब हम इसमें कट लगाएंगे। तो एक मिनट हो चुका है, बर्फ़ी का मिक्सचर अच्छे से सेट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें कट लगा देते हैं। जैसा काजू कतली बनता है उसी तरीके का हम इसमें कट लगा रहे हैं। आप चाहे तो इसको स्क्वायर शेप में या फिर रेक्टेंगल शेप में भी बना सकते हैं, आपको जैसा डिज़ाइन बनाने का मन हो वैसा आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम साइड से कट कर देते हैं ताकि एक्स्ट्रा जो है वो हट जाए और उसके बाद हम इसमें बीच में कट लगाएंगे। तो चारों तरफ से हम कट लगा दिए हैं। तो चलिए अब हम इसके बीच में कट लगा देते हैं इस तरीके से और उसके बाद इसको हम काजू कतली की तरह कट कर लेंगे इस बर्फ़ी को। तो ये देखिए दोस्तों, मिक्सचर में हम कट लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल काजू कतली की तरह हम इसमें कट लगाए हैं। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो एक मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद हम इसको निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, ये बर्फ़ी कितना ज़्यादा अच्छा बना है, एकदम परफेक्ट ये बर्फ़ी बना है और खाने में बेहद टेस्टी लगता है और ठंड के मौसम में तो ये खाने में भी मज़ेदार लगेगा और हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लिए और आपने देखा ना इस बर्फ़ी को बनाना कितना आसान है और बहुत ही कम टाइम में भी बनता है और बहुत ही कम सामान से बन जाता है और खाने में तो इतना टेस्टी लगता है कि आप लोग एक बार बना के खाएंगे तो बार बार बना के खाएंगे। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।